Good morning students, Maa Ram Murti Classes में मैं Sanjay Saini आप सभी का स्वागत करता हूं। Students, आज हम लोग Class -12 का थर्ड चैप्टर Matrices के Objective type Questions करेंगे, जिसमें हम M.C.Q व फिलअप्स करेंगे। Very short answer type questions मैं इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई है उसमें करवा चुका हूं। तो इस वीडियो में हम M.C.Q और ऑब्जेक्टिव, अ, M.C.Q और फिलअप्स करेंगे। जो 2020-21 का जो मैथ है, न्यू मैथ है, तो उसमें M.C.Q और फिलअप्स नए आए हैं, तो उनको हम करेंगे। बाकी जो ओल्ड मैथ के जो very short answer type question थे वो मैंने सारे करवा दिए हैं। मीन्स इस मैथ्स में जो very short answer type question है वो कम है, और जो मैंने करवाए हैं आपको वो ज़्यादा करवाए हैं Students. तो मीन्स, अ, आपने वो वीडियो ज़रूर देखनी है जो very short answer type question है, क्योंकि आप very short answer type question जितने करोगे उतने ही कम है आपके लिए, क्योंकि इसमें इंटेलिजेंट Students भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो Students, हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, suppose P and Q are two different matrices of order 3 cross n and n cross P, then the order of P cross, uh, P multiply Q, यानी P Q matrix है, यानी उन दोनों की अगर मल्टीप्लाई करें तो उसका ऑर्डर क्या होगा। देखिए Students, अगर P matrix हमारे पास 3 क्रॉस एन की है और Q है n cross P की, तो मीन्स इसमें जितने नंबर ऑफ रो हैं, कॉलम है, उतने नंबर ऑफ रो हैं अगली मैट्रिक्स में, तो इससे कैंसिल हो जाएगा Students, इसका लास्ट वाला डिजिट इसका, इसका पहले वाला कैंसिल हो जाएगा, तो जो नई मैट्रिक्स बनेगी 3 क्रॉस पी की बनेगी, यानी 3 क्रॉस पी। तो इसका जो ऑप्शन है वो रहेगा हमारे पास ए, यानी ऑप्शन ए इज करेक्ट। अब सेकंड क्वेश्चन है Students, if A matrix of order m cross n, A का मैट्रिक्स का ऑर्डर है m cross n, and B is a matrix of, B एक ऐसी मैट्रिक्स है ताकि A B dash, A B dash किसके, A B dash and B dash A दोनों डिफाइन है, then order of B is, तो बी का ऑर्डर क्या होगा Students. उसने कहा है ए बी डैश डिफाइन है एंड बी ए डैश भी डिफाइन है, और ए का ऑर्डर है Students एम क्रॉस एन है, तो ए बी डैश कब डिफाइन है, ए का जो, जो ऑर्डर है, यानी ए का ऑर्डर है एम क्रॉस एन और बी डैश, यानी ये तब डिफाइन होगा, ए बी डैश तब डिफाइन होगा अगर इसमें जितने कॉलम है ए में उसमें कित-, क्या हो, बी डैश में नंबर ऑफ रो हो, यानी नंबर ऑफ रो कितनी होगी बी डैश में, नंबर ऑफ रो in B dash, जितने ए मैट्रिक्स में नंबर ऑफ कॉलम है यानी एन कॉलम है, ओके यहाँ से ये पता चल गया एन, ओके बी डैश के में नंबर ऑफ, अ, हमारे पास रो आ गई एन। अब बी ए डैश कब डिफाइन है Students, बी डैश ए उसने कहा है, ये देखिए आप देख सकते हो ए बी डैश भी डिफाइन है और बी डैश ए भी डिफाइन है। बी डैश ए डिफाइन होने का मतलब यानी बी डैश और ए, ए में क्या है, नंबर ऑफ रो है हमारे पास, अ, एम और नंबर ऑफ कॉलम है एन। तो यानी ये कब डिफाइन होगी बी डैश ए, यानी जितने इसमें कॉलम है उतनी इसमें रो हो, तो यानी इसमें कॉलम की संख्या कितने, नंबर ऑफ कॉलम कितने होने चाहिए इसमें, कॉलम इन बी डैश कितने होने चाहिए Students हमारे पास, वो जितने इसमें नंबर ऑफ रो है, इसमें नंबर ऑफ रो कितनी है एम, तो यानी बी डैश में नंबर ऑफ कॉलम का पता चल गया एम है, नंबर ऑफ रो कितनी है एन, तो यानी बी डैश का ऑर्डर कितना आया, यानी ऑर्डर ऑफ बी डैश, यानी ऑर्डर ऑफ बी डैश कितना आया, ऑर्डर हम ये कह सकते हैं number of row in B dash if A B dash is define, A B dash is define. तो यानी जितने ए में क्या है हमारे पास नंबर ऑफ कॉलम है, नंबर ऑफ कॉलम कितने ए में एन है, तो उतनी बी डैश में रो होंगी, यानी हमारे पास आई नंबर ऑफ रो आ गई एन। तो number of column, column in B dash if B dash A is define, अगर बी डैश ए डिफाइन है तो यानी जिस, जितने ए में रो होंगे उतने बी डैश में कॉलम होंगे। ए में रो कितने एम, तो इसमें कॉलम कितने होंगे एम। तो order of B dash, order of B dash वो आया Students, अ, हमारे पास आएगा एन क्रॉस एम। लेकिन बी का ऑर्डर क्या आएगा, यानी ऑर्डर ऑफ बी कितना होगा, हो जाए, हो जाएगा Students, ऑर्डर ऑफ बी, क्योंकि ये बी डैश में नंबर ऑफ, यानी बी डैश में जितने नंबर ऑफ रो हैं उतनी बी में नंबर ऑफ कॉलम होंगे, क्योंकि बी का ट्रांसपोज है ना बी डैश, तो यानी बी में नंबर ऑफ रो कितनी आ जाएंगी Students, यानी रो को कॉलम में ब-, बदल देते हैं और कॉलम को रो में, तब बी का ट्रांसपोज होता है। तो यानी नंबर ऑफ रो है इसमें एन, उसमें नंबर ऑफ कॉलम हो जाएंगे एन, नंबर ऑफ कॉलम इसमें एम है बी डैश में, तो उसमें नंबर ऑफ रो हो जाएंगे, यानी एम क्रॉस एन आ जाएगी, क्योंकि एम क्रॉस एन का यानी हम जब बी का ट्रांसपोज करते हैं तो रो को कॉलम में चेंज कर दें, कॉलम को रो में, यानी सभी रो कॉलम बन जाते हैं, जितने नंबर ऑफ रो हैं वो नंबर ऑफ कॉलम बन जाएंगे, यानी एम नंबर ऑफ रो है तो ये नंबर ऑफ कॉलम बन जाएंगे बी डैश में, ये देखिए। तो यानी बी का ऑर्डर निकाला हमने तो बी का ऑर्डर आ गया एम क्रॉस एन, तो M cross N means D option, so option D is correct.
अब थर्ड क्वेश्चन है Students हमारे पास, the matrix A is equal to zero zero four zero four zero four zero zero is a square matrix, diagonal matrix, unit matrix और नन ऑफ these. तो Students ये डायगोनल मैट्रिक्स नहीं है क्योंकि प्रिंसिपल डायगोनल, ये डायगोनल इस, ये जो ये वाले एलिमेंट हैं ये हमारे पास, आ, हमारे पास होने चाहिए थे। तो यहाँ पे ये डायगोनल मैट्रिक्स तो हम नहीं बोल सकते इसको, क्योंकि नॉन डायगोनल एलिमेंट जीरो होने चाहिए थे, ये नॉन डायगोनल एलिमेंट जीरो नहीं है, तो जो डायगोनल में नहीं आते। प्रिंसिपल डायगोनल वाले एलिमेंट बेशक जीरो हो, लेकिन नॉन डायगोनल should be zero. तो ये यूनिट मैट्रिक्स नहीं है क्योंकि ये वाले एलिमेंट वन वन होने चाहिए थे। तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स है क्योंकि number of row is equal to number of column, तो N is equal to M है, यानी that is three. तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स है, यानी ऑप्शन ए is correct. लेकिन बुक में आपको आंसर डी दे रखा है which is incorrect. ये इनकोरेक्ट ऑप्शन है Students, ये बुक की मिसप्रिंटिंग है। तो आपके पास जो ऑप्शन रहेगा वो रहेगा ए ऑप्शन रहेगा। अब इसके बाद Students हम लोग इसका फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। तो इसका जो आंसर है वो option A, option A is correct. Next है Students हमारे पास ए दे रखा है हमारे को A I J two cross two matrix. A I J क्या है, आई प्लस जे, यानी A one one, A one one क्या आएगा मेरे पास, यानी यहाँ पे आएगा मेरे पास एक, एक मैट्रिक्स ए निकालनी हमने, तो यहाँ पे ए वन वन आएगा एलिमेंट, यहाँ पे A one one, one one means one plus one two आ जाएगा। ए वन टू आएगा, one two means one plus two three आ जाएगा। यहाँ पे टू वन आएगा, टू वन, यहाँ पे आएगा टू वन एलिमेंट, तो two one means two plus one three आ जाएगा। फिर यहाँ आएगा टू टू, यहाँ पे टू टू एलिमेंट आएगा, two two means two plus two four आ जाएगा Students. तो हमारे पास ये आएगी ए मैट्रिक्स। तो ये कौन सा ऑप्शन है Students हमारे पास, ये है हमारे पास टू थ्री थ्री फोर, यानी ऑप्शन बी is correct, यानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट है Students हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या है Students, if two x plus Y four x five x minus seven four x, ये मैट्रिक्स दोनों इक्वल दे रखी हैं। तो Students यहाँ पे जब दो मैट्रिक्स इक्वल दे रखी है तो उनके कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी इक्वल होंगे। तो यानी यहाँ पे two x plus y is equal to आ जाएगा हमारे पास सेवन, और यहाँ पे five x minus seven is equal to आ जाएगा वाई के। और यहाँ पे Students देखिए x four x is equal to x plus six, तो यहाँ से एक्स इस साइड में आएगा तो थ्री एक्स आ जाएगा यहाँ पे सिक्स, तो एक्स आ जाएगा टू, तो एक्स की वैल्यू टू आई Students, तो वाई आएगा five into two minus seven, तो वाई आ जाएगा हमारे पास three, so y is equal to three, तो x is equal to two, y is equal to three, तो ये ऑप्शन है हमारे पास बी, तो option B is correct, option B is correct.
अब Students सिक्स्थ क्वेश्चन है, if A and B are square matrix of order same then A plus B and multiply A minus B किसके इक्वल आएगा students, A plus B into A minus B. तो Students जब हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो ए की मल्टीप्लाई ए के साथ तो ए का स्क्वायर, बी की मल्टीप्लाई ए के साथ बी ए, फिर माइनस बी की मल्टीप्लाई ए के साथ माइनस ए बी, और फिर माइनस बी की मल्टीप्लाई बी के साथ माइनस बी का स्क्वायर। तो ये आएगा Students मेरे पास, ये ऑप्शन कौन सा है, A square minus B square plus B A minus A B, क्योंकि बी ए और ए बी दोनों का ऑर्डर अगर हमारे पास बी ए और ए बी इक्वल नहीं होते हमारे पास, तो यहाँ पे हमारे पास students A square minus B square यानी A plus B A minus A B, ये वाला सी वाला ऑप्शन है Students, तो ऑप्शन सी इज करेक्ट। अब सेवन्थ है students, if A is equal to, हमें ये मैट्रिक्स गिवन है, then ए का स्क्वायर इज इक्वल टू, तो ए का स्क्वायर किसके इक्वल आएगा Students, तो ए का स्क्वायर करते हैं Students ए इंटू ए, यानी one zero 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 one zero A B minus one into one zero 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 one zero A B minus one. तो Students ये आएगा ए का स्क्वायर इज इक्वल टू, जब इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करें one plus zero plus zero one, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करें zero plus zero plus zero zero, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करें zero plus zero plus zero zero, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करें zero plus zero plus zero zero, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करें zero plus one plus zero, और इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करें zero plus zero plus zero. अब इसकी मल्टीप्लाई ए, ए की प्लस यहाँ पे जीरो माइनस ए, तो यानी ये भी जीरो हो जाएगा, A plus zero minus A तो ये जीरो हो जाएगा, इसकी मल्टी यहाँ zero plus B minus B तो ये भी जीरो, और यहाँ पे zero plus zero plus one, ये वन आ जाएगा Students. यानी हमारे पास ए स्क्वायर किसके इक्वल आया, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के, तो ऑप्शन है हमारे पास यूनिट मैट्रिक्स, यानी ऑप्शन बी, यानी option B is correct, correct. Eighth question देखते हैं students, if A and B are two matrices such that A B किसके इक्वल है, ए के, और बी ए किसके इक्वल है, बी के इक्वल है, then B square is equal to, B square किसके इक्वल आएगा Students, अगर ए बी हमारे पास ए के इक्वल है, इसका मतलब ये हुआ Students, अगर मैं ए के इक्वल है, अगर मैं दोनों साइड ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये हमारे पास बी बच जाएगा और ये हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाएगी। अगर ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करूं, देखिए A inverse into A B यानी ए इनवर्स इंटू ए, तो हमारे पास B is equal to identity matrix आई।
तो यानी बी हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, तो हमारे पास बी का स्क्वायर, तो बी का स्क्वायर भी हमारे पास, हमारे पास किसके इक्वल आएगा, यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स का स्क्वायर, अगेन हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, यानी बी का square is also B into B, यानी फिर हमारे पास वो किसके इक्वल आए, बी इंटू बी, यानी अगेन आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाएगा। तो यानी बी का स्क्वायर भी किसके इक्वल आ जाएगा हमारे पास, बी के इक्वल आएगा, आई इंटू आई, तो अगेन हमारे पास आई आई आएगा। तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स यानी बी का स्क्वायर भी किसके इक्वल आया हमारे पास, बी के इक्वल आया। तो यानी ऑप्शन हमारे पास A is correct, option A is correct. अब Students नाइन्थ क्वेश्चन है, if A is a square matrix such that A का स्क्वायर ए के इक्वल है, then I plus ए का square minus three A is equal to, I plus A का स्क्वायर क्या है, मीन्स आई प्लस ए की दो बार मल्टीप्लाई माइनस थ्री ए, ये किसके इक्वल आएगा हमें ये देखना है। तो Students आई को पहले आई से मल्टीप्लाई करेंगे, आई का आइडेंटिटी का मैट्रिक्स का स्क्वायर, आई को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो A into identity matrix plus A को आई से मल्टीप्लाई करें आई इंटू ए प्लस ए को ए से मल्टीप्लाई करेंगे ए का स्क्वायर और माइनस थ्री ए, यही आएगा Students. आइडेंटिटी मैट्रिक्स का स्क्वायर आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा Students. A I plus I A, तो ए आ जाएगा Students, ए प्लस ये भी ए आ जाएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स को ए से मल्टीप्लाई करें ए आएगा, ये भी हमारे पास ए आएगा। और ए का स्क्वायर किसके इक्वल है हमारे पास, ए का square is equal to A, तो ये प्लस ए और माइनस थ्री ए, तो Students A plus A plus A three A minus three A, तो हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स आया, यानी three A plus minus three A, तो इससे ए कैंसिल, तो हमारे पास आया आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो ऑप्शन है हमारे पास ए, यानी नाइन्थ का option A is correct, option A is correct. Next है Students, if A and B are symmetric matrix of same order, तो A B minus B A is, तो A B minus B A symmetric होगी, स्क्यू सिमेट्रिक हमें ये बताना है। तो हम क्या करते हैं Students, अगर A and B are symmetric matrix, it means A का ट्रांसपोज ए के इक्वल है, बी का ट्रांसपोज बी के इक्वल है, तो हमें A B minus B A देखना है कौन सी मैट्रिक्स है, तो A B minus B A का हम ट्रांसपोज करेंगे तो वो आएगा ए बी का ट्रांसपोज अलग से माइनस बी ए का ट्रांसपोज अलग से। तो ए बी का ट्रांसपोज खुलता है Students, बी ट्रांसपोज फिर ए का ट्रांसपोज, और बी ए का ट्रांसपोज ए का ट्रांसपोज फिर बी का ट्रांसपोज। तो बी का ट्रांसपोज किसके इक्वल है, बी के, और ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल है, माइनस ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल है, बी का ट्रांसपोज बी के इक्वल है। तो यहाँ से हम माइनस कॉमन ले लें तो A B minus B A आ जाएगा दोबारा से। तो A B minus B A का ट्रांसपोज उसके माइनस के इक्वल आया, यानी A B minus B A का transpose A B minus B A का ट्रांसपोज किसके इक्वल आया, इसके माइनस के इक्वल आया। So A B minus B A is skew symmetric matrix, क्योंकि अगर किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज उसके माइनस के इक्वल आ जाए तो उसको हम स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहेंगे। तो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स।
नेक्स्ट Students हम इलेवेंथ क्वेश्चन करते हैं। तो इसका ऑप्शन कौन सा है Students, पहले ये ऑप्शन देख लो। इसका skew symmetric means B option, यानी option B is correct, option B, option B is correct. Next है Students आपके पास इलेवेंथ क्वेश्चन। आपको Students ये मैं क्वेश्चन सोल्व करके दिखा रहा हूँ, तो आपको एग्जाम में ऐसे नहीं करना है, आप एग्जाम में इसको रफ में सोल्व करेंगे, आपने डायरेक्ट ऑप्शन बताना है कौन सा है। तो नेक्स्ट है Students हमारे पास sum of two skew symmetric matrix is always. Skew symmetric matrix का जो सम होता है वो क्या रहेगा? दो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का सम हमेशा स्क्यू सिमेट्रिक रहेगा। कोई भी दो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगी तो उनका जो सम करेंगे हम तो वो हमेशा स्क्यू सिमेट्रिक ही रहेगा। तो option B is correct, option B. अब Students उसने कहा है, ये देखिए यहाँ पे, अगर ए का स्क्वायर किसके इक्वल है, A is a square matrix such that A का स्क्वायर आई के इक्वल है identity matrix, then A minus I की cube plus A plus I की क्यूब माइनस सेवन ए किसके इक्वल आएगा Students, ये बताना है। तो Students यहाँ पे क्या करेंगे हम, A minus I, A minus I की क्यूब मीन्स इसको दो बार मल्टीप्लाई, ए माइनस आई को तीन बार मल्टीप्लाई, ए माइनस आई। तो Students सबसे पहले हम ए माइनस आई की क्यूब वाला कर रहे हैं, तो ए माइनस आई की दो बार मल्टीप्लाई करो, ए का square minus I A minus A I plus I का स्क्वायर। तो Students और फिर इसकी मल्टीप्लाई है हमारे पास ए माइनस आई के साथ। तो ये Students ये आया हमारे पास ए का square minus I A minus A I, तो यानी ए इंटू आई और आई इंटू ए, ये हमारे पास ए आएगा। तो Students ए का स्क्वायर किसके इक्वल है, आई के इक्वल है यहाँ पे, तो आई माइनस ए आई और माइनस ए आई, तो ये ए रहेगा, ए की आई के साथ मल्टीप्लाई, ए की आई के साथ ये भी ए रहेगा, और आई का स्क्वायर भी हमारे पास आई रहेगा, तो और इंटू हमारे पास ए माइनस आई। तो यहाँ पे देखिए Students I plus I two I minus two A, तो यहाँ पे आया Students हमारे पास टू कॉमन हो गया, आई माइनस ए आ गया और ए माइनस आई। तो ये आएगा Students ए की अंदर मल्टीप्लाई करो टू एज it is, ये आएगा ए आई माइनस ए का square A into A minus I A, I की हम मल्टीप्लाई करें, ए का स्क्वायर माइनस आई का स्क्वायर और फिर माइनस आई का स्क्वायर आएगा Students, और फिर माइनस और माइनस प्लस, तो प्लस ए आई आएगा।
तो two a i plus a i, two a i यानी आई तो वन है, आई ये भी वन है, तो टू ए बन गया Students हमारे पास। माइनस ए का स्क्वायर किसके इक्वल है हमारे पास, आई के इक्वल है, तो आई और माइनस का आई, माइनस का टू आई आ गया Students ये, तो आ गया four into a minus I, ये आ जाएगा Students. तो इसी तरह से Students हमारे पास ए प्लस आई की जो क्यूब आएगा वो आ जाएगा मेरे पास four into a plus I. तो अब इसमें वैल्यू रखें अगर हम, यानी इसमें पुट इन वन, यानी पुट इन वन, अब वन में अगर वैल्यू रखें यहाँ पे ये four into a plus I और यहाँ पे plus four into a minus I और माइनस सेवन ए, इसकी वैल्यू निकालनी है Students. तो फोर कॉमन हो गया Students, या four a plus four I plus four I, यानी four a plus four I plus four a minus four I minus seven a. तो Students इससे ए कैंसिल, तो four a plus four a eight a minus seven a, तो ये बच गया हमारे पास ए। तो कौन सा ऑप्शन है Students हमारे पास, ए ऑप्शन। तो option A is correct, option A is correct. अब स्टूडेंट थर्टींथ क्वेश्चन देखते हैं। Total number of possible matrices of order two cross three with each entry zero and one. Two cross three की कितनी पॉसिबल मैट्रिक्स होगी जिसमें जीरो और वन के साथ एंट्री हो, यानी एक टू क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स में हमारे पास सिक्स एलिमेंट होंगे और हमारे हमें कितनी देखनी है जो जीरो और वन एंट्री के साथ, तो हमें एंट्री देखनी है जीरो और वन के साथ। नंबर ऑफ मैट्रिक्स होंगी students, number of matrix with entry zero and one, with entry zero and one, zero and one कितनी होगी Students ये, यानी दो एलिमेंट है तो दो की पावर एक में कितने एलिमेंट है, छः एलिमेंट है, दो की पावर छः यानी सिक्सटी फोर, तो दो की पावर छः सिक्सटी फोर यानी ऑप्शन डी आ जाएगा Students. आपने डायरेक्ट ऑप्शन लिखना है, ये मैं आपको सोल्व करके दिखा रहा हूँ, ऑप्शन डी is correct. अब Students हम इसका फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। ए दे रखा है, A is equal to A dash है, तो हमें बताना है एक्स और वाई की वैल्यू। तो A is equal to A dash है, तो ए कितना है Students हमारे पास five x y zero is equal to A dash. A dash करें तो यानी फाइव यहाँ एक्स आ जाएगा और वाई यहाँ और जीरो यहाँ आ जाएगा। तो Students यहाँ से हमें पता चला यानी x is equal to y, x is equal to y और x is equal to y, तो x is equal to हमारे पास वाई, यानी ऑप्शन कौन सा है Students हमारे पास सी, यानी फोर्टीन का सी, ऑप्शन सी।
अब फिफ्टींथ क्वेश्चन है Students, उसने कहा A plus A dash is equal to I two, तो ए प्लस ए डैश अगर हमें आई टू दे रखा है तो ए, ए कितना है Students, cos theta minus sine theta, sine theta cos theta plus A dash, A dash अब इसका ट्रांसपोज करें, ये कोस थीटा, ये माइनस साइन थीटा, ये साइन थीटा और cos theta is equal to I two, यानी I one zero zero one, ये दे रखा है ना Students. तो इनको ऐड करें तो two cos theta is equal to, और ये जीरो आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, cos theta plus two cos theta, और ये आ जाएगा हमारे पास ये वन जीरो। ये सोल्व करके दिखा रहा हूँ Students, आपने सोल्व करके नहीं दिखाना ऑप्शन वाले को, क्योंकि आपने तो डायरेक्ट उसका आंसर लिखना है, तो ये आप रफ में सोल्व कर सकते हो। तो two cos theta is equal to किसके आया, वन के, तो cos theta one by two, तो cos theta one by two कितने पे होता है, cos theta is equal to cos pi by three पे वन बाई टू है। जब cos theta cos x is equal to cos y हो तो प्रिंसिपल वैल्यू क्या होती है, तो theta is equal to two n pi, two n pi plus minus y, y की वैल्यू कितना पाई बाई थ्री। तो ये आएगा Students हमारे पास option two n pi plus minus pi by three where n belongs to integer, यानी ऑप्शन कौन सा है Students, ये ऑप्शन सी है हमारे। ऑप्शन कौन सा है Students हमारे पास, ऑप्शन हमारे पास सी है, तो ऑप्शन सी इज करेक्ट, यानी ऑप्शन सी इज करेक्ट, तो ये ऑप्शन सी है Students. नेक्स्ट है, अगर ए हमारे पास A I J is a scalar matrix of order n cross n such that I J A I J A I I A I A one one A one two A one A one one A two two A I I दे रखा है के, स्केलर मैट्रिक्स है, तो then the sum of all diagonal element of A is equal to कितना होगा Students, हमें ए आई आई दे रखा है यानी के, A I I means A one one, A one one K है, बाकी जीरो है, फिर जीरो है डैश, फिर zero K zero dash, zero zero K dash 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 and so on, ऐसे ही दे रखा, लास्ट में के है। तो Students हमारे पास इन सबका डायगोनल के जो एलिमेंट है इनका सबका सम कितना आएगा वो हमने बताना है। तो Students हम कर, क्या करें, K plus K plus K plus K plus up to K last तक, तो यानी कितनी बार के है ये, एन बार के है, तो यानी इन के को ऐड करें तो कितना आएगा एन के, तो ऑप्शन आएगा एन के, आंसर आएगा N K. Next student seventeenth question, for a two cross two matrix A I J whose element are given by A I J I बटे अपॉन जे है, the value of A one two, A one two means A one two means I की वैल्यू वन रखो और जे की वैल्यू टू रखो, वन बाई टू, तो यानी वन बाई टू आएगी Students, ये आएगी वन बाई टू।
अठारहवां क्वेश्चन देखिए students, if the element of A I J three cross three matrix are given by A I J इस तरह से दे रखा है, then the value of A three two, A three two means हम क्या करेंगे, आई की जगह थ्री और जे की जगह टू, यहाँ पे भी वन बाय टू, आई की value three minus three into three plus J की वैल्यू टू, तो ये आएगा student minus nine plus two, ये आएगा सेवन बाय टू, तो माइनस का सेवन का मोड अपॉन टू यानी प्लस का सेवन बाय टू, तो आंसर आया सेवन बाय टू। नेक्स्ट है Students नाइनटीन्थ क्वेश्चन। तो नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, if P and Q are square matrix of the same order such that such such that P Q का जो हमारे पास P Q raise to power N किसके ऊपर, पी की पावर एन और क्यू की पावर एन। तो students P Q raise to power N कब पी की पावर एन और क्यू की पावर एन के इक्वल होगा, जब पी क्यू किसके इक्वल होगा, P Q is equal to Q P. अगर पी और क्यू की मल्टीप्लाई करें वो क्यू इंटू पी के इक्वल आए, तब हमारे पास पी क्यू की पावर एन किसके इक्वल होगा, पी की पावर एन और क्यू की पावर एन के इक्वल होगा। तो यानी P Q is equal to Q P. Next है Students, if ए दे रखा है बी दे रखा है, then ए माइनस बी क्या आएगा, तो ए माइनस बी आएगा हमारे पास, ए है two four three two minus B है one three minus two five, तो ये आएगा Students हमारे पास two minus one one, four minus three minus one और फोर माइनस थ्री प्लस का वन और थ्री माइनस टू ये प्लस का टू हो जाए, थ्री प्लस टू फाइव आ जाएगा, टू माइनस फाइव ये माइनस थ्री आ जाएगा Students, टू माइनस फाइव आ जाएगा माइनस थ्री। तो ए माइनस बी कितना आया Students, यानी वन वन फाइव ये माइनस थ्री। अब स्टूडेंट ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, हमें ये दो मैट्रिक्स इक्वल दे रखी है तो x plus y plus z निकालना है। तो यहाँ पे देखिए Students एक्स प्लस वाई किसके इक्वल आया हमारे पास, फाइव के, फोर्थ एलिमेंट से फोर्थ एलिमेंट। तो यहाँ से टू वाई किसके इक्वल आया, फोर के, और two y plus z is equal to two y plus z is equal to nine. तो Students वाई की वैल्यू आ गई हमारे पास टू, तो y is equal to two, y की वैल्यू टू यहाँ रखें तो x plus two is equal to हमारे पास फाइव, तो x is equal to three आ गया। तो टू इंटू वाई की वैल्यू यहाँ रखें, two into two plus z is equal to nine, तो हमारे पास z is equal to आ जाएगा फाइव। तो हमें निकालना है x plus y plus z, तो x की वैल्यू है Students थ्री, y की वैल्यू है टू और z की वैल्यू है फाइव, तो ये आ जाएगा हमारे पास टेन। अब ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं Students, हमने इन दोनों की मल्टीप्लाई फाइव फोर मैट्रिक्स के इक्वल है, तो then find the value of y, y की वैल्यू निकालें तो इनकी मैट्रिक्स इनकी मल्टीप्लाई करें, तो जब मल्टीप्लाई करें one x plus two y और यहाँ पे two x plus one y is equal to five comma four, तो Students हमारे पास x plus two y is equal to five है और two x plus y is equal to four है, तो इनसे y की value four minus two x आ गई।
सब्स्टिट्यूशन मेथड से। तो यहाँ पे रखते हैं x plus two into four minus two x is equal to five. तो यहाँ से x plus eight minus four x is equal to five, तो x minus four x minus का three x is equal to five minus eight, तो माइनस का three x is equal to minus three, तो माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, तो एक्स आया हमारे पास वन, तो एक्स की वैल्यू वन रखे तो y is equal to four minus two into one, तो y is equal to four minus two ये आ जाएगा टू, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास वन आई, वाई की वैल्यू टू, तो वाई कितना आया हमारे पास two. Next student twenty third question, if matrix A is equal to this, तो ए स्क्वायर के ए के इक्वल है, then find the value of k. तो A square is equal to k A, it means A into A, यानी one minus one minus one into one into one minus one minus one into one is equal to k into A. A कितना है one minus one minus one into one, तो इसकी मल्टीप्लाई करें तो ये आएगा Students हमारे पास वन प्लस वन, अब इसकी multiply minus one minus one और यहाँ पे माइनस वन माइनस वन और ये वन प्लस वन, तो ये, ये आया के ए माइनस के ए, तो के ए के ए, तो Students यहाँ पे माइनस के ए, तो के ए किसके इक्वल आया टू के, तो के ए is equal to हमारे पास टू के इक्वल आया। के वन के के इंटू वन, के इंटू वन है Students ये माइनस के इंटू वन और के इंटू वन, तो के इंटू वन किसके इक्वल आया Students हमारे पास टू के, तो के की वैल्यू हमारे पास आई टू। अब ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है students, if A is a skew symmetric matrix then A square is, तो ए स्क्वायर क्या आएगा Students, तो ए स्क्वायर Students सिमेट्रिक आएगा, तो ए स्क्वायर सिमेट्रिक आएगा। तो आपको मैं करके भी दिखाता हूँ Students, कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का स्क्वायर करें तो सिमेट्रिक आएगा। कैसे, सपोज करो ये जीरो माइनस वन और ये वन और ये जीरो, ये हमारे पास क्या है सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ये मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। तो ए का स्क्वायर करें हम, ए का स्क्वायर यानी zero minus one one zero zero minus one one zero, तो जब इसको मल्टीप्लाई करें Students ए स्क्वायर, तो ये जीरो ये माइनस वन और ये आ जाएगा जीरो, इसको यहाँ मल्टीप्लाई किया जीरो और ये माइनस वन और इसको यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, ए, नहीं जीरो ये माइनस वन, यहाँ जीरो माइनस वन आएगा, और जब इसको यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन प्लस जीरो, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे तो आएगा जीरो प्लस जीरो, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे माइनस वन प्लस जीरो। स्टूडेंट दोबारा से देखिए, जीरो का यहाँ माइनस वन, तो जीरो को यहाँ मल्टीप्लाई करें जीरो और इसके यहाँ ये जीरो आ जाएगा Students. तो Students आप देख रहे हो कि जो ए स्क्वायर आया है हमारे पास, ए स्क्वायर आया है हमारे पास minus one zero zero minus one. अब देखिए Students ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है क्योंकि ये डायगोनल एलिमेंट सेम है और नॉन डायगोनल, और ये, ये, ये वाले देखिए हमारे पास सेम है एलिमेंट, ये दोनों एलिमेंट हमारे पास सेम होने चाहिए, तो ये सेम है, तो it means this is symmetric. तो ये क्या है, एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। तो यहाँ पे ये देखिए हमारे पास ये सिमेट्रिक है, ये स्क्यू सिमेट्रिक तो नहीं रही, क्यों? क्योंकि Students डायगोनल एलिमेंट जीरो होने चाहिए स्क्यू सिमेट्रिक के लिए, यानी जब भी तो ए स्क्वायर हमारे पास क्या आया, सिमेट्रिक मैट्रिक्स आया। It if a matrix is both symmetric and skew symmetric then it is, अगर कोई मैट्रिक्स सिमेट्रिक भी है और स्क्यू सिमेट्रिक भी है, सिंपल सी बात है, अगर कोई मैट्रिक्स सिमेट्रिक भी है और स्क्यू सिमेट्रिक है, स्क्यू सिमेट्रिक होने का मतलब ये है Students उसके डायगोनल एलिमेंट जीरो है, स्क्यू सिमेट्रिक का मतलब। और सिमेट्रिक कब है, जब ये वाले एलिमेंट सेम हो और ये वाले एलिमेंट सेम होंगे, यानी अगर ये फाइव है तो ये फाइव होगा, तो फिर ये हमारे पास स्क्यू सिमेट्रिक नहीं रहेगा, सिक्स है तो ये सिक्स होगा, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक नहीं, नहीं बनेगा क्योंकि ये नेगेटिव होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो लेकिन अगर ये भी हमारे पास जीरो है, ये भी जीरो है, अब देखिए Students हमारे पास ये सिमेट्रिक भी है और स्क्यू सिमेट्रिक भी है। ये स्क्यू सिमेट्रिक इसलिए है क्योंकि ये वाले एलिमेंट क्या है हमारे पास जीरो है, और यहाँ पे सिमेट्रिक इसलिए क्योंकि ये एक जैसे भी हैं। अगर इनमें से माइनस कॉमन ले लें तो हमारे पास ये सभी ये, ये क्या रहेगा, ये सेम रहेगी। It means हमारे पास ये मैट्रिक्स क्या है, सिमेट्रिक भी है और स्क्यू सिमेट्रिक है, यानी ये क्या है, it is a null matrix, null matrix. अब Students ये लास्ट क्वेश्चन है इसका, twenty six question, if A and B are symmetric matrix of same order then A B is a symmetric if and only if. अगर ए और बी दो मैट्रिक्स है जिनका ऑर्डर क्या है, सेम है, तो ए बी सिमेट्रिक कब रहेगा Students? ए बी सिमेट्रिक तब रहेगा, केवल और केवल तब ही सिमेट्रिक रहेगा अगर A B is equal to किसके होगा, बी ए के इक्वल होगा, तब ए बी हमारे पास then तब ही हमारे पास ए बी सिमेट्रिक रहेगा अगर ए बी किसके इक्वल हो, बी ए के इक्वल हो। अगर ए और बी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, यानी ए और बी की मल्टीप्लाई हमारे पास किसके इक्वल हो, बी और ए के इक्वल हो। तो आप Students से कोई भी एग्जांपल लेकर के आप ट्राई भी कर सकते हो, तो ये आपको कंडीशन ध्यान रखनी है। तो ये थे Students हमारे पास Chapter थर्ड यानी Matrices के M.C.Q और फिलअप्स टाइप क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आए हैं। अगर आपको समझ आए हैं तो आप इस वीडियो को Like करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। और जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे एक बार फिर रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.